नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम पढ़ेंगे कच्चे जो कर्मचारी हरियाणा के हैं वो कैसे पक्के होंगे, और दूसरी बात क्या है कि जो काफ़ी दिनों से लगे हुए हैं जो कर्मचारी, उनकी जो वेतन है, उनकी जो सैलरी है वो उनके एक्सपीरियंस के आधार पर उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए। तो उसकी जो डिटेल मांगी है उन्होंने सरकार ने कि कितने दिन से कर्मचारी काम कर रहा है, उनकी सैलरी जो है अब कितनी है और उनको अनुभव कितना हो गया है। तो ये अलग अलग डिटेल मांगे। देखिए मेमो ये है कि मेमो है ये एच आर एन के पोर्टल पर जो बीस तारीख यानी कल का है ये। तो इसमें क्या कहा गया है कि सब्जेक्ट के supply of the detail outsource worker, यानी आउटसोर्स वर्कर डिटेल मांगी है, engage with who have completed five to ten year, जिसने पाँच से दस साल कंप्लीट कर लिए हैं सर्विस के, but not allow the pay as per the experience, लेकिन उसकी जो पे है वो अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस नहीं है। ये बात यहाँ पे जोर देकर कहा गया कि अकॉर्डिंग टू एक्सपीरियंस उसकी सैलरी नहीं है। तो it is required to supply the detail the outsource worker engage under the your circle who have completed five to ten years of the service but not have allowed the benefit of the pay as the experience five to ten year perform below. उसने यहाँ पे देखी लेकिन उस एक्सपीरियंस के आधार पर उसको सैलरी नहीं मिल रही है। तो यहाँ पे देखिए पूरी डिटेल यहाँ पे दी है, name of the office in which working, जहाँ पे जिस ऑफिस में वो वर्क कर रहा है, name and the designation outsource work, वो किस डेजिग्नेशन पे, पे है, वो हेल्पर के तौर पे है, वो क्लर्क है, ठीक है ना, यानी जो भी उसकी जो पोस्ट है उस किस पोस्ट पे है वो, ठीक है। पीरियड ऑफ द सर्विस कितने हो गए हैं, पाँच साल हो गए हैं, सात हो गए हैं, दस हो गए हैं, वो यहाँ पे उसका पीरियड आएगा। Remark benefit of the years taken note, उसने कुछ बेनिफिट लिया है एक्सपीरियंस का या नहीं लिया है। तो इन सब चीज़ों के आधार पर जो है उनको ये दिया गया है नोटिस कि आप जो है पूरे डिपार्टमेंट को नोटिस दिया गया, हर विभाग में भेजा है ये कि उनकी जो है पूरी जानकारी जो है हमें सेंड करें ताकि जो है गवर्नमेंट कुछ नया कदम उठाए। तो इससे ये बिल्कुल एक उम्मीद जागी है कि जो उम्मीदवार हैं जो लगे हुए हैं वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं पाँच से दस सालों के बीच में काम कर रहे हैं, लेकिन अनुभव के आधार पर उनकी सैलरी नहीं बढ़ी है। तो यहाँ पर एक जो है ये उनके अंदर एक उम्मीद जगी है कि उसके आधार पर जो है उनकी सैलरी कुछ बढ़ेगी। तो इसके बाद जो हम बात करते हैं यहाँ पे आगे, एक अभी जो लेटेस्ट में जो कल जो है एक नोटिस जो है जारी किया है डिपार्टमेंट में, तो उसमें क्या है ये देखिए नोटिस में मैं आपको उसको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। नोटिस में इसमें क्या कहा गया है, ये देखिए जिला भिवानी का है, भिवानी से लगभग हर डिपार्टमेंट में हर डिस्ट्रिक्ट में भेजा है। तो रिगार्डिंग the विषय है H K R N employee, उसके रिगार्डिंग है ये।
और यहाँ पे देखिए डेट बीस तीन से है ये, उसको भेजा, लेटेस्ट कल का है ये। और इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया कि उपरोक्त विषय के संदर्भ में और एच के आर एन के माध्यम से भेजे गए कक्षा एक से आठ तक, यानी एक फर्स्ट क्लास से लेकर आठवीं तक के जिन अध्यापकों ने कार्य ग्रहण नहीं किया है अथवा विद्यालय मुखिया के द्वारा कार्य ग्रहण नहीं करवाया गया, मान लो या तो उन्होंने खुद आके ज्वाइन नहीं किया है या फिर वो ज्वाइन करने चले गए हैं तो जो विद्यालय के जैसे प्रिंसिपल है, हेड मास्टर है, उसने मतलब उसको कार्य नहीं सौंपा, मतलब ज्वाइनिंग नहीं कराई है, तो उसकी सूची सहित उस सूची और उसका कारण बताना आपने कि विद्यालय में कल दिनांक इक्कीस तीन तक भिजवा भिजवाना सुनिश्चित करें। ये कहा भी इक्कीस तारीख तक जो है भिजवा दें। तो ये एक ही दिन का जो है समय मांगा था उन्होंने कि उसमें जो है भिजवा दें। मतलब कहीं इसमें देखे रहे हैं, कहीं तो कुछ जैसे स्कूल है वो मर्ज हो गए हैं, ठीक है, तो इसलिए वहाँ पे वैकेंसी नहीं है, ठीक है, या उनके जो है डॉक्यूमेंट पूरे नहीं हैं, ठीक है, या कोई कई बार जो है वहाँ पे जो है पोस्ट ही नहीं है, ठीक है, वहाँ दिखा दे लेकिन पोस्ट ही नहीं है। तो कई ऐसे कारण रहे हैं जिनकी वजह से जो कैंडिडेट है उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है और वो बेचारे धक्के खा रहे हैं। तो जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, तो उसी वजह से जो ये लेटर है जारी किया गया है डिपार्टमेंट के द्वारा कि आप जो है उनकी डिटेल हमारे पास भेजें ताकि हम आगामी जो कार्रवाई उनके लिए करें। तो आगे है इसमें, आगे आया है यहाँ पे देखिए फिर क्या है, और फिर इसमें एक लेटर मैं दूसरा आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए इस लेटर में क्या कहा गया है, ये एक महेंद्रगढ़ डिस्ट्रिक्ट का है और इसमें क्या कहा गया है इसमें, और ये हालांकि थोड़ा पुराना है लेकिन इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ उसमें क्या कहा गया है। एच आर एन के कौशल रोजगार निगम के अंतर्गत नवयुक्त कर्मचारियों को कार्य ग्रहण करने के बारे में, हालांकि देखिए ये पहले भी भेजा गया था सोलह तारीख को और बीस को फिर भेजा उन्होंने कि उन्होंने ये कहा भी जो जिसको जो है ज्वाइनिंग नहीं मिली है तो उसके बारे में जो है हमारे को जो है लिख के भेजें। पहले भी लगातार जो है हमारा जो डिपार्टमेंट है हरियाणा गवर्नमेंट वो काम कर रही है, तो इस प्रकार से जो है उन्होंने पहले भी ये एक लेटर जो है डिपार्टमेंट को भेजा था कि इसके बारे में जो है पूरी तरह से हमें जानकारी दें। तो कुछ लेटर तो उनको जारी कर दिए गए थे और कुछ जो लेटर है वो रहते होंगे, तो इसलिए दोबारा डिपार्टमेंट उनके पास भेजा है। अब देखिए इसको मैं थोड़ा सा एक बार जूम करके दिखा देता हूँ आपको, और फिर इसमें क्या लिखा है कि रोजगार नवयुक्त कर्मचारियों को कार्य ग्रहण करने के बारे में, तो पंचकूला से दिनांक सोलह तीन को दूरभाष पर प्राप्त संदेश अनुसार H K R N Haryana Kaushal Nigam के अंतर्गत टी जी टी, देखिए हालांकि उस देखो जब उन्होंने कहते सात हज़ार के करीब जो है पद पदों पर उस दिन जो है लिस्ट जारी कर दी गई थी, उनका जो रिजल्ट आया था और काफ़ी इसमें क्या थे हमारे टी जी टी के भी अध्यापक थे और कुछ कर्मचारी और थे जिन्होंने ग्रुप सी के डी के काफ़ी चौकीदार के पद भी थे, काफ़ी पद थे मतलब उसमें जो वो टोटल वो सात हज़ार की उनकी संख्या थी। तो इसमें ये कहा गया है, क्या कहा गया है कि जो टीजीटी है या अन्य पदों पर कर्मचारियों की नियुक्ति का आदेश दिए हैं और सभी विद्यालयों के D O D D O द्वारा कार्य ग्रहण करवा जाना है। तो अतः आप खंड के अंतर्गत, खंड यानी ब्लॉक के अंतर्गत हरियाणा कौशल निगम के अंतर्गत नियुक्त अध्यापकों का तत्काल, क्या कहा इसने, उनको जो है तत्काल से जो है कार्य ग्रहण करवाएं, ठीक है, तुरंत करवाने के देखिए आदेश दिए हैं। और इसके साथ ये भी स्पष्ट किया है कि नियुक्ति हेतु अलॉट किए गए विद्यालय में पद रिक्त न होने पर उन्हें कार्यालय में भेज दें। फिर भी कहा कि हमें वापस भेज दें, अगर नहीं है तो किसी वजह से आपके पास चला गया है या बाई मिस्टेक हुआ है या कैसा भी है, अगर आपके पास वैकेंसी नहीं है, आपके पास वैकेंसी नहीं है तो भी आप वापस उसको भेज दें ताकि हम उसको आगे कोई और जो है डिपार्टमेंट उसको दें। तो ये जो है लगातार कंटिन्यू चल रहा है। और इसके बाद देखिए मैं आपको अखबार की तरफ भी लेके जाता हूँ। अखबार में भी जो ये आया है कि हरियाणा कौशल निगम के जरिए, ये देखिए जरिए जो डिप्लॉयमेंट लेटर भेजे हैं मगर युवा खा रहे हैं धक्के, तो हमारे जो युवा हैं वो धक्के खा रहे हैं क्योंकि उनको जो है ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है। लगभग सात हज़ार युवाओं को जो है पंद्रह मार्च को जो है ये रिजल्ट दिया गया था और घोषणा की गई थी कि तुरंत जो है कार्रवाई करें और विभागों को आदेश भी दिए थे कि उनकी ज्वाइनिंग करवाएं, लेकिन फिर भी किसी वजह से जो भी दिक्कत हुई थी वो मतलब सही प्रकार से उनकी ज्वाइनिंग नहीं हो पाई है। ऊपर लेटर देने का दावा किया था कि हम तुरंत उनकी ज्वाइनिंग कराएंगे और ये देखिए हाथों हाथ गवर्नमेंट ने कहा था कैंडिडेट्स जो सात हज़ार कैंडिडेट को शॉर्ट लिस्ट करके हाथों हाथ ज्वाइनिंग का ऑफर लेटर देने का दावा किया था, मगर जिन बच्चों को शॉर्ट लिस्ट व ऑफर दिए लेटर देकर अधिकतर जो है पोस्ट ये बताया कि स्कूल में ज्वाइनिंग के लिए जाते तो वहाँ के संचालक उनको बताते कि यहाँ तो पोस्ट रिक्त नहीं है। तो काफ़ी ऐसी प्रॉब्लम हो रही थी। तो हमने जो है इस वीडियो के माध्यम से आवाज़ उठाई, सरकार से रिक्वेस्ट भी की है कि ताकि जो है उन हमारे भाई बहनों का जो है अच्छी प्रकार से जो है उनका कुछ समाधान बने, ताकि जो है वो यहाँ पे मतलब अपने आसपास में जहाँ भी उनको स्टेशन अलॉट हुए वहाँ पे ज्वाइनिंग करे। तो दोस्तों इसमें वीडियो में ये उठा, अगले वीडियो में दूसरी जो न्यू इन्फॉर्मेशन होगी वो लेके आऊँगा। तो आप अपने डिपार्टमेंट में जैसे डी ऑफिस है, बी ऑफिस है या फिर जो एच आर की ऑफिस है उसमें आप अपने ईमेल डालिए या खुद जाइए तो आपका समाधान जरूर होगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। धन्यवाद।